Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो challenges to internal security of India की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ चैप्टर नंबर 10, जिसका नाम है security challenges and their management in borderareas। ये PART 1 है, चैप्टर काफ़ी बड़ा है इसलिए शायद 4 पार्ट्स लग जाएंगे इसके अंदर, 3-4 पार्ट्स में इसे कंप्लीट करा जाएगा। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो टॉपिक जिससे हम यहाँ पे शुरुआत करने जा रहे हैं वो कहता है challenges ऑफ बॉर्डर सिक्योरिटी। जो हमारे देश के बॉर्डर्स हैं, तो बॉर्डर्स कितने तरह के होते हैं ये समझिए। सबसे पहले एक लैंड बॉर्डर है, अगर हम किसी कंट्री के साथ बॉर्डर बना रहे हैं तो एक लैंड के एरिया से बनाते हैं, जैसे भाई नेपाल वगैरह का समझ लीजिए आप। एक होता है मैरीटाइम बाउंड्रीज, जो हमारी कंट्रीज़ के किनारे किनारे तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, सब क्या है यहाँ पे ये मरीन है, इसके बाद कोस्टल एरिया आ जाते हैं। और एक आता है हमारा एयर स्पेस, भाई हवा से होके जो भी बॉर्डर बनाते हैं हम, है ना। तो ये इन सबको सिक्योर करने की जिम्मेदारी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी कंट्री अगर इन, इससे टेररिस्ट को एकदम इन्फिल्ट्रेशन करेगी कि भाई टे-, टेररिस्ट आराम से घुस के ईजिली आ जाए बॉर्डर से, तो कंट्री बर्बाद हो जाएगी। तो इसलिए इसको प्रोटेक्ट करने की बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि हम बॉर्डर पे सिक्योरिटी अपनी मजबूत रखें, है ना। <coughs> तो देखिए बॉर्डर्स ही दिखते हैं और इसी के चक्कर में भाई कंट्री एक बच के रह सकती है। अ, कंट्री की यूनिटी, कंट्री की इंटीग्रिटी काफ़ी मैटर करती है। हम्म, और मैंने आपको बताया कि कितने तरह के होते हैं बॉर्डर्स। अब देखिए आज के टाइम पे अगर हम देखें बॉर्डर सिक्योरिटी तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम्म, और क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि हर तरीके से टेररिस्ट घुसने की कोशिश कर रहे हैं कंट्री के अंदर, कंट्री को बर्बाद करने की, चाहे वो एयर से हो, चाहे वो लैंड से हो, चाहे वो कोस्ट से हो। तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम बॉर्डर अपना सिक्योर रखें। और भाई 1995 में, 1995 में पुरुलिया इंसिडेंस हुआ था, उसने हमें दिखाया था कि हमें सिर्फ लैंड और मरीन मतलब पानी से ही बॉर्डर को बचाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एयर से भी लोग आ सकते हैं, है ना। तो भाई पूरी तरीके से आपको अपना बॉर्डर मैनेजमेंट हर एक तरीके से करना होगा, जल थल वायु हर तरीके से करना होगा, पानी से, एयर से, है ना, और आपका लैंड से, हर तरह से प्रोटेक्ट करके रखना होगा। तो काफ़ी डिफ़िकल्ट बात है ये। और कुछ मैरीटाइम बाउंड्रीज अभी भी बहुत अच्छी सेटल नहीं, सेटल उनका तरीका सेटल नहीं है, अभी भी अनसेटल्ड है। लैंड बॉर्डर्स पूरी तरीके से ऐसे नहीं है कि भाई हर जगह पे डिमार्केशन दिया हुआ है, जाली लगी हुई है कि यहाँ से कोई नहीं आ सकता, है ना। तो भाई कुछ दिक्कतें यहाँ पे हैं। खैर ये challenges की बात करी, अब हम यहाँ पे बात करेंगे इंडिया की लैंड बाउंड्रीज, जो कि हम कुछ इमीडिएट नेबर्स हैं हमारे, है ना, बिल्कुल पड़ोसी हमारे कौन-कौन हैं, उनके साथ क्या बाउंड्री लगती है, कैसे वहाँ खतरा है, क्या नहीं है, आइए आपको समझाते हैं एक-एक करके।
तो देखिए हमारे इंडिया की जो बाउंड्री है ना, अब अप्रॉक्सीमेटली आप समझो कि पंद्रह हज़ार किलोमीटर की जो बाउंड्री है, फिफ्टीन थाउजेंड, उसमें हमारे पड़ोसी देश रहते हैं। पड़ोसी देश में एक है हमारा ये पाकिस्तान, जिसे कोई भुला नहीं सकता, भुलाए नहीं भुला सकता। एक हो गया चाइना, फिर आता है ये नेपाल भाई साहब, फिर आते हैं भूटान भाई साहब, और ये साथ में म्यांमार चलते हैं, और आखिरी में बांग्लादेश भी ले लीजिए। तो ये सारे लोग जो हैं वो हमारे हैं पड़ोसी, और हर एक जो हमारा पड़ोसी है उसके साथ अलग-अलग तरीके की भाई हम बाउंड्री यहाँ पे शेयर करते हैं, अपनी खुद की यूनिक तरीके की बाउंड्री शेयर करते हैं। कहीं पे अगर आप उधर चले जाएं तो भाई ऊपर यहाँ पे ठंडक हो जाएगी, तो कहीं पे गर्मी हो जाएगी, अलग-अलग तरह की यहाँ पे चीज़ें हम शेयर करते हैं। कहीं जंगल ज़्यादा है। जैसे आपको समझाऊँ मैं, इंडिया और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है इसमें बहुत एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन है, है ना, कि मतलब रन ऑफ कच्छ गुजरात उससे होके निकला है, थार डेजर्ट वगैरह है राजस्थान की उससे होके गुजरा है, वहाँ से होता हुआ होता हुआ होता हुआ ये हिमालयाज तक गया है जो कि जम्मू एंड कश्मीर के हैं। तो एक तरफ इतनी गर्मी और एक तरफ इतनी ठंडक। फिर ऐसा ही आप नॉर्थ में आ जाइए, चाइना की बात करें अगर हम, तो भाई चाइना में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इंडिया चाइना की बाउंड्री है इसमें भी काफ़ी बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स हैं। औली देखिए सामने आपको औली के दिखेगा, है ना, कि भाई ये माउंटेन्स हैं। भाई मैं तो गई थी तो उन्होंने बताया कि सामने जो देख रहे हैं आप ये चाइना का बॉर्डर है उस पर और हमेशा यहाँ बर्फ़ जमी रहती है। तो ये है। फिर ऐसे ही इंडिया म्यांमार की बाउंड्री की बात करें तो यहाँ खूब खतरनाक एकदम घने घने हुए आपको फॉरेस्ट दिखेंगे, है ना। और फिर हम अपना ये बांग्लादेश नीचे जो है इसकी से अगर जो हम हमारा भारत जो बाउंड्री बनाता है उसमें अगर आप देखोगे तो इसमें रिवर्स बेड बहुत है, सुंदरबन डेल्टा वगैरह बनता है ना वहाँ पे, तो वहाँ रिवर बेड बहुत ही घना है। तो अलग-अलग तरीके की क्लाइमेटिक कंडीशन आप देख रहे हो, और यही एक वजह है कि एक जैसा चीज़ होती तो अलग की बात थी, लेकिन हमें हर एक बाउंड्री जो हम दूसरे देश के साथ बना रहे हैं उसमें एक अलग तरीके की फोर्स, अलग तरीके का मैनेजमेंट, अलग तरह की स्ट्रैटेजी लेके जाने की ज़रूरत है जिससे हम उसको भाई प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी इशू वाली ये बात हो गई। साथ ही साथ अब देखिए जो बॉर्डर के इधर उधर लोग रहते हैं उनके, उनके भी भाई हमारे जो सोशल टाइज़ हैं, हमारे एथनिक टाइज़ हैं, इनको बचा के भी रखना है, है ना। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है बॉर्डर को मैनेज करना। इतना जितना सुनने में लगता है उतना आसान है नहीं, है ना। देश के लिए बहुत ही ज़्यादा ये बड़ा चैलेंज है। तो एक एक करके हम हर चैलेंज के बारे में आज आपको समझाने जा रहे हैं। तो सबसे पहला जो हम समझाएंगे, जिसके बारे में बिल्कुल आपको इंटरेस्ट नहीं है, <laughs> ये देश है हमारा इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर। सबसे पहले देखिए इनके बारे में समझाते हैं। तो इंडिया और जो पाकिस्तान है इसकी जो बाउंड्री है ना बच्चों, तो ये तीन डिफरेंट हेड्स में आप इसको डिवाइड कर सकते हो।
वो तीन डिफरेंट हेड्स क्या है? पहला है रेड क्लिफ लाइन, ठीक है, तीन डिफरेंट हेड्स में हम यहाँ पे इसको कैरेक्टराइज करेंगे। पहला है रेड क्लिफ लाइन। ये रेड क्लिफ लाइन क्या है? ये एक 2308, 2308 किलोमीटर की एक लंबा स्ट्रेच है जो कि हमारे गुजरात से होता हुआ गया है और ये जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो कि जम्मू एंड कश्मीर में वहां तक फैला है। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रेड क्लिफ लाइन। उसके बाद दूसरा है लाइन ऑफ कंट्रोल, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एलओसी बोलते हैं, काफी फेमस है। ये लाइन सिर्फ 776 किलोमीटर लंबी है और ये कुछ जो डिस्ट्रिक्ट हैं जम्मू की, जम्मू के कुछ पार्ट से होते हुए गई है, रजौरी से पूंछ, बारामूला, कुपवाड़ा, कारगिल और कुछ पार्ट आपका लेह जो है, लेह लद्दाख वाला जो लेह है वहां तक आई है। तो ये एलओसी है। तीसरा जो है वो आप कह सकते हो actual ground position line, AGPL। ये कितनी लंबी है? ये 110 किलोमीटर की लंबी है। ये आपका जो एनजे 9842 है वहां से इंदिरा कोल जो नॉर्थ में पड़ता है वहां तक के लिए है। तो इतनी कुछ जगह पे हमारा बॉर्डर यहाँ पे शेयर होता है पाकिस्तान के साथ में। अब देखिए जो नीचे की दो मैंने बताई, एक मैंने जो एलओसी आपको बताई और दूसरी मैंने आपको जो एजीपीएल बताई, इसमें हमेशा कुछ ना कुछ दिक्कतें लगी रहती हैं, हम्म, क्योंकि यहाँ फायरिंग हुआ करती है आर्मीज के बीच में, बॉर्डर सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा मजबूत होती है, दोनों साइड से बड़ी दिक्कत होती है, बहुत खतरा होता है। लगातार पाकिस्तान यहाँ टेररिस्ट भेजा करता है, कश्मीरियों को भड़काया करता है, पाकिस्तान की आर, आर्मी यहाँ कुछ ना कुछ उंगल करी करती है हमारे इंडिया के लिए। तो बांग्लादेश की जो बाउंड्री है उसी की तरह जो हमारा इंडिया और पाकिस्तान की बाउंड्री है, इसमें भी कोई ऐसा आ, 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 कोई भी जियोग्राफिकल बैरियर है नहीं। तो देखिए एक इसमें अलग-अलग तरह की यहाँ पे ज़मीन है, जैसे कि डेजर्ट्स हैं, फिर मार्शेस आ गए, प्लेन्स आ गए, फिर स्नो क्लैड माउंटेन्स बड़े-बड़े आ गए, यहाँ हमेशा भाई बर्फ़ ही जमी है, या हवाएं चल रही हैं गांव से होती हुई, वहाँ जो घर हैं या एग्रीकल्चर लैंड है, तो ऐसा कुछ एक प्लेन ज़मीन है नहीं। और यही एक वजह है कि बहुत तेज़ी से वहाँ पाकिस्तान से यहाँ पे टेररिस्ट घुस जाते हैं, क्योंकि पोरस बॉर्डर है, समझ रहे हैं। तो इससे बहुत सारी इलीगल एक्टिविटीज़ या हरकतें अपनी बाज तो खैर आते नहीं है, तो इलीगल एक्टिविटीज़ करा करते हैं, जैसे स्मगलिंग कर ली, ड्रग्स वगैरह इधर से उधर कर लिया, आर्म्स की ट्रैफिकिंग कर ली, अपना घुस गए बम वम फेंकने के लिए, हम्म, हीरोइन जानते हैं ना, ड्रग्स वगैरह, हीरोइन या फेक इंडियन करेंसी, जैसे मैं आपको पहले बताया बहुत खतरनाक होती है फेक इंडियन करेंसी हमारे देश की इकनॉमी के लिए। तो ये हीरोइन और फेक इंडियन करेंसी ऐसी दो आइटम है जिसकी स्मगलिंग इस बॉर्डर पे हुआ ही करती है। हम्म, कुछ और चीज़ों की भी स्मगलिंग होती है, जैसे सैफरन है ना, केसर हो गया, टेक्सटाइल हो गया, मरकरी हो गई, ये पाकिस्तान से स्मगलिंग इसकी करते हैं। हम्म, अब देखिए बॉर्डर के आसपास जो गांव हैं है ना, ये स्मगलिंग में बड़े तरीके से इन्वॉल्व रहते हैं, इनको खूब पैसा मिल जाता है इससे और ये गद्दारी करते रहते हैं, कोई बात नहीं। अब जो पैसा वगैरह जो है यहाँ पे, जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है, ये काफ़ी ज़्यादा होती है इस बॉर्डर पे, बहुत बड़े लेवल पे हवाला नेटवर्क है, ये आपका पंजाब के अंदर स्पेशली लुधियाना में बहुत ज़्यादा है। हम्म, बहुत कंट्रोल करने की कोशिश करी जाती है, लेकिन तब भी यहाँ का यूथ काफ़ी इन्वॉल्व हो जाता है। इसके साथ कुछ बॉर्डर की जो पॉपुलेशन है, जो बॉर्डर के आसपास जो जनता रहती है, ये भी बहुत ज़्यादा बिल्कुल जो पाकिस्तान जो प्रोपेगेंडा फैलाता है कि अरे देखिए आपके ऊपर अत्याचार हो रहा है, ये वो, इससे काफ़ी भड़की रहती है। देखा है मुंह पे कपड़ा बांध के कश्मीर के यूथ काफ़ी बम बम फेंका करते हैं, है ना, उसी में फोटो आती है कि भाई अच्छे खासे लोगों को भड़काने वाला काम ये करता है। उसके बाद सर क्रीक एरिया जो है, है ना, अ, अपने भाई ऐसी वहाँ की जो ज़मीन है वो सही नहीं है थोड़ा, उसकी वजह से क्या होता है कि बॉर्डर गार्डिंग फोर्सेस काफ़ी टफ होता है उनके लिए बॉर्डर को गार्ड करना, है ना, और वहाँ से भी काफ़ी इलीगल फिशिंग होती है क्रीक्स की। तो मतलब समझा आप लोग कि भाई जो गार्डिंग फोर्सेस इतने अच्छे से यहाँ पे देख नहीं पाती हैं और जो छोटा सा एक नेचुरल स्ट्रीम जो पानी की बह रही होती है, मतलब बड़ी ट्रिब्यूटरी रिवर से थोड़ी छोटी होती है, वहाँ पे इलीगल फिशिंग ये लोग करने लग जाते हैं। अब देखिए एक वजह ये भी है कि रिश्ते अच्छे नहीं हैं, पॉलिटिकली रिश्ते अच्छे नहीं हैं। इतनी सारी लड़ाइयाँ, करीब साढ़े तीन लड़ाइयाँ हो चुकी हैं हमारी पाकिस्तान, है ना, के साथ में। साथ ही साथ पाकिस्तान देखिए जो इंडिया को तोड़ने वाले जो एलिमेंट्स हैं, जो लोग हैं जो कहते हैं अलग देश चाहिए, भाई अलगाव करना है, इंडिया से अलग करना है, उसका काफ़ी साथ देता है ना। कुछ रहने वाले बॉर्डर्स जो कि पाकिस्तान सॉरी पंजाब के लोग हैं, उनको भाई ये है कि कुछ कुछ खालिस्तान चाहिए, अलग करना है, अलग करना है, इनका काफ़ी साथ देता है। साथ ही साथ जम्मू एंड कश्मीर में जो कहते हैं हटाओ हटाओ जम्मू एंड कश्मीर को अलग करना है, उनको काफ़ी सपोर्ट देता है पाकिस्तान। तो इस वजह से भी ये भी है कि भाई इनका हमारे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है पाकिस्तान के साथ बॉर्डर। उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत भाई रोक रखा गया है लोगों को कि इधर मत जाओ, उधर मत जाओ, बॉर्डर के इधर उधर मत जाओ। तो भाई ये स्ट्रिक्टनेस भी है। देखिए लेकिन पिछले दस सालों में क्या हुआ क्या है कि एक भाई जो है इंडियन इकोनॉमी जो है, बढ़ती हुई इंडियन इकोनॉमी, इसके साथ दोनों ही कंट्रीज़ जो है कोशिश कर रही हैं कि हम किसी तरीके से एक ऐसा रास्ता बनाएं जिससे जो बॉर्डर है, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर है, वो धीमे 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 ओपन हो ट्रेड के लिए। ठीक है, तो ये किताब तो तब लिखी गई थी, चीज़ें सब बहुत पॉजिटिव हुआ करती थी, बट अभी क्या है, अभी तो बिल्कुल ही रिश्ते एकदम हमारे बहुत ज़्यादा सड़ चुके हैं पाकिस्तान के साथ में। साथ ही साथ भाई पुलवामा अटैक के बाद तो चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी क्योंकि वो बाज ही नहीं आता है। हम्म, तो इंडिया ने कोशिश करी बट पाकिस्तान की तरफ से ये कोऑपरेशन ना होना, इतनी भाई इतना जो बैरियर है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, है ना, तो इससे ये दिक्कतें आ रही हैं दोनों के बीच में ट्रेड होने में और ट्रैवल वगैरह भी होने में। तो ये कुछ हमने बात करी जो कि हमने इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर के बारे में करी। अब हम नेक्स्ट जो आपसे बात करना चाहते हैं वो करेंगे हम इंडो चाइना बॉर्डर के बारे में।
तो भाई देखो आजकल जो चाइनीज़ हैं इनका भी कुछ रुख बदला बदला सा है। तो शुरुआत में आपको लेके चलते हैं पूरी ही जो सीनो इंडियन बॉर्डर है, सीनो यहाँ पे चाइना का मामला जो है इनको सीनो भी कहते हैं, तो सीनो इंडियन बॉर्डर कहते हैं, जिसमें आपका वेस्ट वाली L A C, L A C आती है, कुछ छोटा सा अनडिस्प्यूटेड सेक्शन आता है बीच का, फिर आपकी मैकमोहन लाइन आती है ईस्ट के अंदर। तो काफ़ी बड़ा बॉर्डर चाइना से भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। ये टोटल बॉर्डर जो है वो चार हज़ार छप्पन मतलब four thousand fifty six kilometre का लंबा है। इससे कुछ ये पाँच स्टेट्स से होकर जा रहा है। एक आपका जम्मू एंड कश्मीर बीच में आती है, एक आपकी उत्तराखंड है, फिर हिमाचल प्रदेश है, सिक्किम है और फिर अरुणाचल प्रदेश है। तो काफ़ी कुछ अरुणाचल प्रदेश को तो आप नहीं कहने लगता है चाइना। अब देखिए चाइनीज़ की तरफ से अगर हम बात करें तो लाइन ये तिब्बत के ऑटोनोमस रीजन से होते हुए यहाँ पे जा रही है और जो डिमार्केशन है बीच में, है ना, ये एक इनफॉर्मल सीज फायर लाइन से है, मतलब ये जो ये बीच में जो डिमार्केट किया गया है ये एक इनफॉर्मल, फॉर्मल कुछ नहीं, सीज फायर लाइन है जो इंडिया और चाइना के बीच में हुई थी 1962 की जो वॉर हुई थी उसके बाद, और ये 1993 तक के लिए मामला रहा, है ना। और ऑफिशियली इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बाद में कह दिया गया। एक एग्रीमेंट हुआ था, एक बायलैटरल एग्रीमेंट दोनों ही कंट्रीज के बीच में हुआ था, और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जिसे मैंने नाम लिया एल ए सी, तो उसको एल ए सी ये एक ऑफिशियल एग्रीमेंट में जो है वो फाइनली एक्सेप्ट कर लिया गया। अब देखिए चाइना की बात करें तो चाइना अप्रॉक्सीमेटली अगर हम देखें 38,000 स्क्वायर किलोमीटर जो हमारे इंडिया की टेरिटरी का है जम्मू एंड कश्मीर में, वो वहाँ पे काम कर रहा है। उसके साथ जो चाइनीज़ पाकिस जो चाइना पाकिस्तान के इतने बढ़िया रिश्ते हैं, है ना, चाइना काफ़ी पाकिस्तान को सपोर्ट करता है, तो चाइना पाकिस्तान के जो सो कॉल्ड ये रिलेशन है, बाउंड्री एग्रीमेंट एक हुआ था इनके आपस में 1963 में, तो उसके हिसाब से क्या है, पाकिस्तान ने अपना पाँच हज़ार एक सौ अस्सी, five thousand one hundred eighty square kilometre जो इंडिया की टेरिटरी थी पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान के अंदर, मतलब पाकिस्तान के पास जो थी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में, पी ओ के में, है ना, ये चाइना को दे दी थी। ना, चाइना कहता है कि अब मेरे पास 90,000 स्क्वायर किलोमीटर इंडिया टेरिटरी है और वो अरुणाचल प्रदेश की है, और साथ ही साथ 2000 स्क्वायर जो किलोमीटर है वो मिडिल सेक्टर का जो है इंडिया के चाइना बॉर्डर में, वो चाइना कहता है मेरा है। हम्म, बीजिंग ने तो ये तक कह दिया कि इस, इसने अरुणाचल प्रदेश को कभी रिकॉग्नाइज ही नहीं करा है, कहीं नहीं कि अरुणाचल प्रदेश इंडिया के अंदर आता है या रिकॉग्नाइज ही नहीं करा है। खैर, तो हर इंसान को इंडिया में से हिस्सा चाहिए, यही बात चला करती है। अब देखिए चाइना और इंडिया इनके बीच का जो बॉर्डर है ना, कभी भी ये ऑफिशियली डिलिमिट नहीं करा गया है। मतलब चाइना की जो पोजीशन है ये ईस्ट वाले हिस्से में, अरुणाचल प्रदेश वाले हिस्से में बॉर्डर जो हो, हो रहा है दोनों कंट्रीज के बीच में, ये हमेशा से कंसिस्टेंस रही है। एक भी, एक भी चाइनीज सरकार जो वहाँ पे आई है, चाइनीज गवर्नमेंट आई है, उन्होंने किसी ने भी रिकॉग्नाइज नहीं करा है, अ, इलीगल मैकमोहन लाइन को। अब देखिए चाइना के लिए क्या हमने मैकमोहन लाइन बताया ना, तीन चीज़ें हैं यहाँ पे। तो जो मैकमोहन लाइन है वहाँ अगर हम बताएँ चाइना के लिए मैकमोहन लाइन एक ऐसा सिंबल है कि भाई उस समय जो, अ, ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर ने अपने जो है एग्रेशन में अपने भाई अपने आप को बढ़ावा दिखाने के लिए इसको ड्रॉ करा है। हम्म, और जो अरुणाचल प्रदेश का जो डिस्प्यूट चल रहा है चाइना की साइड से, सबसे ज़्यादा चाइना का कह सकते हो आप सबसे बड़ा इशू इनके लिए यही है कि चाइना अरुणाचल प्रदेश हमको दे दो। क्यों? क्योंकि जो चाइना की और जो इंडिया की जो रिश्ते हैं, जो गैप है इनकी पोजीशंस के बीच में काफ़ी बड़ा है, काफ़ी मुश्किल है दोनों नेशंस के लिए कि एक कुछ ये एक ऐसा कुछ बनाए कि एक, अ, टेबल पे आके एक कंसेशन कुछ निकालें इसका। और जो एरिया है इस डिस्प्यूटेड जो ये कह रहा है अरुणाचल प्रदेश का एरिया कि चाइना हम रख लेंगे या मेरा है या हम रिकॉग्नाइज नहीं करते, तो चाइना ये सॉरी ये एरिया इतना ज़्यादा बड़ा है कि तीन गुना ज़्यादा बड़ा है ताइवान से, छः गुना ज़्यादा बड़ा है बीजिंग से और दस गुना ज़्यादा बड़ा है मैविनस आइलैंड से। समझ रहे हैं, ये डिस्प्यूटेड है जो ब्रिटेन और अर्जेंटीना के बीच में, वो मैविनस आइलैंड उससे दस गुना ज़्यादा बड़ा है। तो समझ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पानी है, काफ़ी ज़्यादा फॉरेन रिसोर्सेज हैं, तो क्यों नहीं नज़र गिरेगी चाइना की इसके ऊपर, क्योंकि अपने तो रिसोर्सेज वो पूरी तरह से यूज़ ही कर चुका है। तो भाई ये इसलिए चाइना की नीयत हो रही है ख़राब। और अरुणाचल प्रदेश एक लौता ऐसा इशू है जिसके पास इतना दम है कि ये इंडिया और चाइना के रिश्ते खराब कर दे। समझ रहे हैं, कभी भी इंडिया हो या चाइना हो, अगर लड़ाई करते हैं, अगर वॉर होती है तो ये अरुणाचल प्रदेश के ही इशू पे होगी, ये समझ लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि इंडिया मानता है कि ये जो सीनो इंडियन बॉर्डर है, ये क्लैशेस बहुत ज़्यादा, इसकी जो ये जो बॉर्डर है ना इंडिया का चाइना के साथ में, ये सब बहुत ज़्यादा इंडिया की सिक्योरिटी के लिए खतरा है। हम्म? और भाई चाइना अपना काम करे पड़ा है। अक्साई चीन एरिया में अभी बड़ा काफ़ी न्यूज़ में रहा था अक्साई चीन एरिया कैसे ये अपना हाईवे वगैरह बनाता है रहता है, है ना, जिससे जिंजान या जिंगजियान जो इनका रीजन है उससे कनेक्ट होता रहता है। चाइना जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसका मिलिट्री इंटरेस्ट है काफ़ी, है ना, ये इस एरिया को कंट्रोल करने में। लेकिन इंडिया मेन क्या चाहता है कि अरुणाचल प्रदेश में इसका इंटरेस्ट है, है ना, इसकी स्टेट है नॉर्थ ईस्ट की जो जिंगजांग ऑटोनोमस रीजन को बॉर्डर करती है। तो अब जहाँ बॉर्डर कर रही है तो इसकी नीयत खराब ही है। क्या अभी तो भाई डोकलाम विवाद वगैरह भी हुए थे, काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आई थी।
आगे आगे देखते हैं होता है क्या। चलिए तीसरा बॉर्डर जो हमारा इंडिया बनाता है वो बना रहा है बांग्लादेश के साथ में। तो इंडो बांग्लादेश बॉर्डर के बारे में आपको कुछ बताना चाहूँगी। तो इंडिया का सबसे बड़ा बॉर्डर अगर आपको मैं बताऊँ, सबसे लॉन्गेस्ट बॉर्डर जो इंडिया शेयर करता है वो बांग्लादेश के साथ में शेयर करता है, वो कुछ 4996 किलोमीटर का है, चार हज़ार छियानबे, four thousand ninety six kilometre का लंबा है और ये बांग्लादेश के साथ इंडिया बॉर्डर शेयर करता है। अब देखिए बांग्लादेश का जो बॉर्डर है, है ना, इंडिया स्टेट के साथ में, वो वेस्ट बंगाल के साथ में लगता है, है ना, वेस्ट साइड से, नॉर्थ साइड से, और आपका असम के साथ में लगता है, मेघालय के साथ में लगता है नॉर्थ ईस्ट में अगर हम देखें, साथ ही साथ त्रिपुरा के साथ और मिजोरम के साथ भी लगता है। तो काफ़ी स्टेट्स हमारी जो इंडिया की हैं वो बॉर्डर बनाती हैं इस बांग्लादेश कंट्री के साथ में। अब देखिए बाउंड्री को बनाया किसने था? बंगाल बाउंड्री कमीशन ने इस बाउंड्री को बनाया था। और देखिए नेचुरल बैरियर्स तो हैं ही, जैसे कि यहाँ पे मेयांडर्स वगैरह गए हुए हैं, ये गाँव वगैरह हैं, एग्रीकल्चर लैंड है, रिवर्स वगैरह हैं, है ना। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा पोरस हो जाता है, मतलब यहाँ इतना ईजी नहीं है मैनेज करना, काफ़ी ज़्यादा यहाँ से इन्फिल्ट्रेशन हो सकता है बाहर के लोगों का अंदर, है ना। साथ ही साथ इतना कुछ डिमार्केशन प्रॉपर नहीं है कि यहीं से ही चला जाएँगी चीज़ें, है ना। फिर इनक्लेव्स बने हुए हैं, चित्तमोहल्स, जो आपने सुना होगा भाई इंडिया ने कुछ दिए थे भाई बांग्लादेश को, बांग्लादेश ने कुछ यहाँ दिए थे, ऐसे कुछ चीज़ें था। तो ये सारी प्रॉब्लम्स इतनी सारी पोरस हैं, इतना इतना ज़्यादा जो है मैनेजेबल थोड़ा सा ईजी नहीं है, इस वजह से भी इंडिया को की नेशनल सिक्योरिटी को बांग्लादेश से भी खतरा है। अब देखिए 1974 की बात है, हुआ क्या था कि जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ था उसके तीन सालों के बाद की बात है, मतलब 1974 में उस समय के जो प्रधानमंत्री थे हमारे इंडिया के और बांग्लादेश के, उन दोनों के नाम थे भाई इंडिया की तरफ से इंदिरा गांधी और बांग्लादेश की तरफ से शेख मुजीब उर रहमान। इन्होंने एक अग्रीमेंट करा कि भैया देखो हम ये लैंड बाउंड्री का जो इशू आ रहा है इसको हम ख़त्म कर देंगे, बात ख़त्म हो जाएगी। और इस अग्रीमेंट का नाम दिया गया बच्चों इंदिरा मुजीब अग्रीमेंट। इसमें कुछ ऐसे तरीके थे कि किस तरीके से हम जो भी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो बाउंड्री है इसमें कैसे ही हम जो है वो डिमार्केट करेंगे, इसको कैसे बनाएंगे कि भैया यहाँ बीच से इतनी कटी है और क्या है जो भी जो है आपस में जो डिस्प्यूटेड मामला था उसे कैसे जो है वो सॉल्व करें। इस अग्रीमेंट के अंदर क्या हुआ, इंडिया ने जो साउथ वाला हिस्सा था आधे इनक्लेव्स का वो अपने पास रख लिया और बांग्लादेश ने जो दूसरा वाला हिस्सा बचा वो अपने पास रख लिया कि भैया देखो दिक्कतें क्या हो रही थी ना कि भैया हमारा आपका हिस्सा हमारे में आ रहा है, हमारा हिस्सा आपके में आ रहा है, लोगों को भी दिक्कत थी, सब दिक्कत थी, तो खैर इस अग्रीमेंट के अंदर चीज़ों को सॉल्व कर दिया गया। अब देखिए जो इनक्लेव बिल था वो पार्लियामेंट के अंदर पेंडिंग रहा और ज़रूरत थी इसकी कि डिस्कस करा जाए डिटेल में। आज की डेट में अगर मैं बताऊं तो एक सौ ग्यारह, one hundred and eleven Indian enclaves Bangladesh के अंदर और 51 बांग्लादेशी इनक्लेव्स इंडिया के अंदर।
इंडिया के पास कोई भी एक्सेस नहीं है इन इनक्लेव्स में, इनक्लेव्स का। इसके पास कोई ऐसी पॉसिबिलिटी भी नहीं है कि कोई ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन करा जाए, कोई ऐसा सेटअप कर दिया जाए जिसमें फैसिलिटीज़ दी जाएँ इनक्लेव्स के अंदर, पुलिस की, पुलिस स्टेशन बनाए, कोर्ट बनाए, स्कूल बनाए, रोड बनाए, हॉस्पिटल बनाए, बैंक वगैरह बना ले, मार्केट वगैरह बना ले, है ना, जो लोग वहाँ रहते हैं उनके लिए। और दिक्कत क्या है कि यहाँ इतना पोरस मामला है, मतलब बहुत ही आसानी से इलीगल चीज़ें इधर से उधर हो सकती हैं। इलीगल माइग्रेशन होता है बांग्लादेश से यहाँ आके कुछ ना कुछ इंडिया के अंदर कुछ जो है इंडिपेंडेंस के बाद बहुत बार देखने को मिला है कि टेररिस्ट आ गए, कुछ इलीगल ट्रेडिंग हो गई, कुछ भी हो गया। कई सारे पुश फैक्टर्स हैं, पुश फैक्टर्स और पुल फैक्टर्स समझते हैं क्या होता है? देखिए आप मैं सपोज करिए गाँव में रह रहे हैं, वहाँ पे खाने को रोटी नहीं है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, ठीक है, बिजली नहीं आती, कोई दिक्कत है, तो यहाँ से एक तरीके से आप जो है पुश फैक्टर्स रहेंगे कि आप शहर की तरफ जाएंगे। शहर की तरफ तो ऐसे समझिए कि इस गाँव से आपको कोई धक्का दे रहा है कि अरे यार ये सही चीज़ें नहीं है, अरे जाओ यार यहाँ पे तो नहीं तो बर्बाद हो जाओगे, यहाँ पे तो खाने को रोटी नहीं मिलेगी, तो ये धक्का दिए जा रहा है ना, पुश फैक्टर्स हैं। और पुल फैक्टर्स क्या होते हैं माइग्रेशन के, कि मान लीजिए यहाँ आप दस हज़ार कमा रहे हैं और बाहर कंट्री में आपको जो है वो ए, एक लाख मिल रहा है, तो क्या होगा कि वो आपको अट्रैक्ट करेगा, आपको खींचेगा, तो ये पुल फैक्टर्स होते हैं, है ना। तो ऐसे ही अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे अगर हम इसके देखें तो इलीगल माइग्रेशन जो बांग्लादेश से होता है उसमें कुछ pull factors, sorry push factors हैं, मतलब वहाँ गरीबी है सपोज करो तो वहाँ से यहाँ आ गए, ठीक है, कुछ पॉलिटिकल मामला हो गया, कुछ रिलीजियस प्रोसिक्यूशन प्रोसिक्यूशन हो रहा है या उनके ऊपर कोई ज़्यादती हो रही है, हिंदू मुस्लिम वाला हिसाब किताब हो रहा है या कोई भी और कम्युनिटी का हो रहा है। कुछ डेमोक्रेटिक प्रेशर है कि जहाँ वहाँ की जो जिस एरिया में वो लोग रह रहे हैं, मान लीजिए वहाँ के लोग उनको सही से रहने नहीं दे रहे हैं, हम्म, या कुछ इन्वायरमेंटल क्राइसिस है, बाढ़ वाढ़ आती है या कोई दिक्कत है यहाँ पे, समझ रहे हैं, या ये पुश फैक्टर्स हो गए, या कुछ पुल फैक्टर्स भी होते हैं, जैसे कि मान लो कि लैंड वहाँ पे अच्छी नहीं है, इंडिया में अच्छी है तो आओ वहाँ पे खींचे चले आए, इंडिया के अंदर अब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है तो वहाँ खींचे चले आए, मेडिकल केयर बढ़िया मिल रही है, एजुकेशन बढ़िया मिल रही है, तो इन सबसे क्या होता है, लालच से भी कभी कभी भाई जो बांग्लादेशी हैं वो इंडिया के अंदर घुस आते हैं। बॉर्डर इतना आसान है कि आराम से घुस आए लोग, आराम से यहाँ पे जगह ले ली, ठीक है। तो ये जो बॉर्डर, जो पोरस बॉर्डर है ऐसा, इसमें ऐसे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, गरीबी है, अंडर डेवलपमेंट है, जो लोगों की दिक्कतें हैं, इसकी वजह से बहुत छोटे छोटे लेवल पे ये लोग क्या करते हैं कि चोरी चमारी करने लगते हैं, क्राइम करने लगते हैं ना, पेटी क्राइम्स करते हैं, या ऐसा कुछ ऐसा कुछ करने लग जाते हैं कि भाई ये क्रिमिनल्स के बीच में, पुलिस के बीच में बड़ा ही ऐसा नेक्सस क्रिएट करते हैं। हम्म, सारी जो बॉर्डर गार्डिंग फोर्स हैं ये भी काफ़ी कोशिश करती हैं, बट ये ट्रांस बॉर्डर क्राइम यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा जो है इसमें भी बढ़ते हैं। स्मगलिंग हो जाती है कैटल्स की, है ना, काफ़ी सीरियस ये हो रहा है कि इधर से उधर कैटल की स्मगलिंग हो रही है। ट्रक लोड्स जो कि कैटल का हो गया हरियाणा से, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से, मध्य प्रदेश से, ये सब भी भेजा जाता है इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर में, हर एक दिन भेजते हैं, हर एक दिन, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ से बहुत दिक्कतें हैं। जैसे देखिए बीएसएफ, बीएसएफ का फुल फॉर्म होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, है ना। तो ये लगातार ऐसा होता रहता है कि बेचारी ऐसी कैटल को पकड़ा करती हैं जो इलीगली इधर उधर हो रही हैं। हम्म, कैटल के साथ आर्म्स की स्मगलिंग, कुछ ज़रूरी वस्तुएँ जैसे कि चीनी हो गई, नमक हो गया, डीजल हो गया, ह्यूमन मतलब समझ रहे हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी होती है, नारकोटिक ट्रैफिकिंग होती है, काउंटरफीट इंडियन करेंसी हो गई, किडनैपिंग कर ली गई, चोरी चोरी वगैरह, थ्री थेफ्ट वगैरह हो रहे हैं। तो ये सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं। अब देखिए जो हमने आपको ये सब बताया, इनक्लेव्स का जो इशू मैंने आपको बताया था, इनक्लेव का इशू असल में क्या है, आइए समझाते हैं आपको। आज की डेट में मैंने बताया ना 111, 111 इंडियन इनक्लेव्स हैं बांग्लादेश के अंदर और 51 बांग्लादेश इनक्लेव्स हैं इंडिया के अंदर, ठीक है। तो मैंने आपको बताया इंडिया वगैरह यहाँ कुछ बना नहीं सकता और कुछ कर नहीं सकता, सेटअप नहीं कर सकता, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप नहीं कर सकता, स्कूल वगैरह नहीं बना सकता, ठीक है, अपने वहाँ के लोगों के लिए। और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर और बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने एक लैंड बाउंड्री अग्रीमेंट को 1974 में साइन करा था। मैंने आपको ये चीज़ बताई थी पहले, हम्म, कि इंदिरा गांधी जी के बीच में और जो दूसरे वहाँ के जो मुजीब साहब थे उनके बीच में एक अग्रीमेंट साइन हुआ था कि आप एक काम करो, अपने इनक्लेव हमको दे दो, हमारे इनक्लेव आप कर ले लो, ठीक है, तो आसान हो जाएगा थोड़ा इंटरनेशनल बॉर्डर। और इसी के साथ 1974 में बांग्लादेश ने एक प्रपोजल लेकर आया land boundary agreement, but India ने इसको रेटिफाई नहीं करा। सन 2011 की बात है, है ना, अभी आज से करीब 9 साल पहले दोनों ही कंट्री ने कहा कि ठीक है हम अपने इनक्लेव एक दूसरे को दे देते हैं, है ना, पोजीशंस एक दूसरे को दे देते हैं। और फिर से एक अग्रीमेंट करा गया और फाइनली दोनों कंट्री ने जब पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे 119 अमेंडमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट किया गया है 7 मई 2015 को, तब इसके तहत ये काम करा गया। तो मेन जो पार्ट था बांग्लादेश का उसके अंदर यहाँ पे 111 इंडियन इनक्लेव्स थे। अगर हम साइज आपको इनका बताएँ तो सत्रह हज़ार, seventeen thousand one hundred sixty point six three एकड़ के। While inside the main part of India यहाँ पे 51 बांग्लादेशी इनक्लेव्स थे जिसका एरिया कुछ 7110.02 एकड़ था। हम्म, तो एरिया कैसी नहीं है, आपको सिर्फ एक कहानी के तौर पे समझा रहे हैं, आप कहानी के तौर पे मजे से समझिए। तो अलग-अलग पोजीशन होने की वजह से इंडिया ने यहाँ पे आ, सिर्फ दो हज़ार सात सौ सतहत्तर, two thousand seven hundred seventy seven एकड़ ऑफ लैंड पाई और two thousand two hundred sixty seven एकड़ ऑफ जो लैंड है उसे बांग्लादेश को ट्रांसफर कर दिया। तो इस एग्रीमेंट के अंदर क्या हुआ, इनक्लेव रेजिडेंट्स जो है वो वहाँ रह सकते थे और जहाँ पे भी वो रह रहे थे वहाँ रह सकते थे, या फिर जैसा चाहें अपनी कंट्री, जिस कंट्री में जाना चाहें, चाहे बांग्लादेश में रहना चाहे बांग्लादेश में रहें, इंडिया में आना चाहे इंडिया में आ जाए, जैसा भी रहे वाइसा वर्सा वो ऐसा कर सकते थे। तो ये कुछ इशू था और जिसे हमने आपको बता दिया। अब बात आती है, राम जी नेपाली थे, मतलब इंडो नेपाल बॉर्डर के बारे में, है ना, तो ऐसा इनके प्रधानमंत्री का कहना था। देखिए नेपाल का जो आ, आ, ये जो हमारा कंट्री है ये काफ़ी ज़्यादा क्लोज मानी जाती है इंडिया के। ना काफ़ी अच्छे रिलेशन भी हैं, काफ़ी क्लोज नेबर्स भी हैं। और एक अच्छा रिलेशन इसलिए है क्योंकि हम काफ़ी कोऑपरेट करके चलते हैं। ओपन बॉर्डर्स हैं हमारी तरफ। अगर आप गए होंगे उधर टनकपुर साइड तो आपने देखा होगा कि इंडिया नेपाल के बीच में कोई बॉर्डर ऐसा नहीं है। आराम से आप जाइए, इधर से उधर जाइए, लोगों के बीच में रिश्ते बहुत अच्छे हैं, है ना। कल्चर की वजह से भी काफ़ी है। इतना लंबा समय से लोग भी इधर उधर आ रहे हैं, बहुत लंबा ट्रेडिशन है, है ना। ना नेपाल का काफ़ी बड़ा एरिया, उसकी पॉपुलेशन अगर मैं बताऊँ नेपाल की ट्वेंटी नाइन मिलियन है। इसका बॉर्डर अगर मैं आपको बताऊँ इंडिया के साथ में तो 1850, 1850 किलोमीटर का ईस्ट साइड है, साउथ है, वेस्ट है, और इसमें कुछ पाँच इंडियन जो स्टेट्स हैं, जैसे कि पहली आपकी सिक्किम हो गई, फिर वेस्ट बंगाल हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया और उत्तराखंड हो गया। तो ये कुछ पाँच इंडियन स्टेट्स हैं जो आपकी नेपाल के साथ बॉर्डर को शेयर करती हैं। हुँ? अब अगर हम नॉर्थ में देख लें तो तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन है, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का सब कुछ हड़पा हुआ है चाइना का, तो जितना भी है तो उस उससे हम शेयर करते हैं। देखिए, इंडिया और नेपाल की एक ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी हुई थी 1950 में। ट्रीटी जो थी वो पीस एंड फ्रेंडशिप के ऊपर थी और इसी से हमारे रिश्ते इनके साथ बहुत अच्छे हो गए। तो आप कहोगे मैम कैसे अच्छे हो गए? तो हुआ क्या था बच्चों कि इस ट्रीटी के हिसाब से जो नेपाली सिटीजन्स थे, जो नेपाल के रहने वाले नागरिक थे, इन्हें एक फ़ायदा प्रॉपर मिल रहा था अ, इंडिया से, ठीक है, कि आपकी जितनी फैसिलिटीज़ हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं इंडियन सिटीजन के हिसाब से अनपैरेलल एडवांटेज इनको दिया जा रहा था। करीब छः मिलियन नेपाली जो वहाँ के नागरिक थे वो रहते हैं थे और काम भी करते हैं इंडिया में। आपने देखा होगा हर जगह पे काम करते हैं नेपाली, हमारे दोस्त भी बहुत सारे हैं। अब देखिए अलग-अलग जो सिक्योरिटी फोर्सेस होती हैं अलग-अलग बॉर्डर पे होती हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है वो है सशस्त्र सीमा बल, ठीक है, वहाँ पे हमने बीएसएफ का नाम लिया था ना, यहाँ पे सशस्त्र सीमा बल है, ये बॉर्डर गार्डिंग फोर्स है जो कि इंडो और नेपाल बॉर्डर के बीच में गार्ड करती है। अब देखिए ये तो हमने अच्छी अच्छी बातें करी, लेकिन यहाँ पे कुछ दिक्कतें भी हैं। ज़्यादातर क्या हो क्या रहा है, देखिए जो हिमालयन रिवर्स हैं उनका कोर्स शिफ्ट हो रहा है, स्पेशली काला काला पानी और सुस्ता रीजन में। तो बहुत सारे ऐसे बॉर्डर पिलर्स हैं जो ख़राब हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए हैं। हम्म, और यहाँ पे कोई ऐसा land, no man's land by people from either side add to the problem है ना, ऐसा कुछ नहीं है कि दोनों ने देश, दोनों देश के लोगों ने कोई दिक्कत करी, ये एक नेचुरल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से एक नेचुरल रिवर्स हैं या नेचुरल प्रकृति की वजह से बॉर्डर जो है वो डिस्ट्रॉय हो गया है, तो ये कुछ दिक्कतें हैं। अब दिक्कतें क्या कही जाती हैं कि भाई इन्होंने इनका हिस्सा छीन लिया, इन्होंने इनका हिस्सा छीन लिया। कुछ एलिगेशंस जो है एक्सेसेस के, जैसे कि भाई ज़बरदस्ती जो है ज़मीन को छीना जा रहा है, है ना, बॉर्डर हमारी तरफ से ज़्यादा बढ़ गया है, हमारी तर, आपकी तरफ से कम हो गया है, आपने ज़्यादा ले लिया है, हमारी तरफ से कम हो गया है, ये फालतू में ये इशू उठा करते हैं और ये दिक्कतें हुआ ही करती हैं, है ना। इतना ईजी नहीं होता दोनों ही कंट्रीज़ के लिए कि लोकल पॉपुलेशन को समझाएँ या चीज़ें मैनेज करें। उसके बाद कुछ चीज़ें ये हैं कि रिस्ट्रिक्शन तो है नहीं, इधर से उधर लोग आ रहे हैं और सालों से आ रहे हैं, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा होता है कि लोग जो है वो भाई यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो डोमिनेट करते हैं चीज़ों को, है ना। तो भाई इधर से उधर आ गए, उधर से इधर आ गए, अब यहाँ जो रह रहे हैं उनको दिक्कत होने लगी, यहाँ जो रह रहे हैं उनको दिक्कत होने लगी, कुछ भी हो सकता है। क्योंकि देखिए ओपन बॉर्डर है और ओपन बॉर्डर होने की वजह से जितने फ़ायदे होते हैं उतने नुकसान भी हैं कि टेररिस्ट वगैरह अंदर घुसते हैं, इंसर्जेंट्स वगैरह अंदर घुसते हैं। जैसे कि ये लेट नाइनटीन एटीज़ की बात है, उसमें क्या था, सिख और कश्मीरी एक्सट्रीमिस्ट जो थे ये इंडिया के अंदर घुसते थे नेपाल के थ्रू। कुछ आपको बताएँ उल्फा वगैरह, मैंने चैप्टर नंबर टू में पढ़ाया था, जैसे पूरी सीरीज देखेंगे आपको समझ में आएगा। उल्फा वगैरह, एन डी बी एफ वगैरह, के एल ओ वगैरह, इन्होंने काफ़ी फ़ायदा उठाया है ऐसे इस ओपन बॉर्डर का। पहले क्या था कि मॉइस्ट ना, वो क्या करते थे, ये इंडिया से भाग के चुपचाप नेपाल की सिक्योरिटी एजेंसी से छुप जाते थे जाके, है ना, इंडिया से भागे वहाँ छुप गए। इंसर्जेंट टेररिस्ट के अलावा बहुत बड़े-बड़े क्रिमिनल्स भी, है ना, अ, इंडिया या नेपाल के सिक्योरिटी फोर्सेस से बच बचा के ये ओपन बॉर्डर का फ़ायदा उठा के छुप जाते थे। आईएसआई हो गया, लश्कर तैयबा, एल ई टी जिसे कहते हैं, वो हो गया, दूसरे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ये तो नेपाल का बड़ा यूज़ करते हैं कि किस तरीके से नेपाल के थ्रू चुप्पे से हम इंडिया में घुस जाएं। और नेपाल तो बहुत ज़्यादा गुस्सा भी रहता है कभी-कभी इंडिया से, तो हाँ चलो आओ साथ भी देता है, है ना। तो ऐसी दिक्कतें होती हैं, ये इसका बड़ा फ़ायदा उठाते हैं। अब देखिए एक मधेसी का इशू था, है ना, बड़ा आपने सुना होगा इधर मधेसीज का इशू। आइए आपको समझाएं क्या है ये एक नया इशू जो कि मधेसीज का है। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन को यहाँ पे जब उस समय प्रोमलगेट किया गया था नेपाल के अंदर, तो उस समय की बात थी सितंबर 20 2015 की बात है, है ना। तो इसमें मधेसीज का जो जो है उनको सेटिस्फाई वहाँ की सरकार नहीं कर पाई थी, मधेसीज को नहीं कर पाई थी, थारूस को नहीं कर पाई थी। ये, ये दोनों मिला के करीब सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन हो रही थी वहाँ के तराई रीजन की। हम्म। तो भाई क्या होने लगा कि मधेसी वहाँ पे बवाल करने लगे नेपाल के अंदर, स्पेशली तराई रीजन में। क्यों? क्योंकि भैया उनके मन की बात नहीं हुई और इसकी वजह से उस जगह पे जो है ज़िंदगी जीना बड़ा मुश्किल हो गया। अब आप कहोगे आखिरकार मैम डिमांड क्या कर रहे थे? वो डिमांड ये कर रहे थे कि उन्हें जो पॉलिटिकल जो चीज़ें चल रही हैं उन्हें उसमें कुछ हिस्सा चाहिए, है ना। मतलब कैसे कि प्रोपोर्शनल पॉलिटिकल इक्विटी चाहिए, हाईली पॉपुलेटेड जो कि मधेशी मधेश है आपका काठमांडू के अंदर, वहाँ पे। खैर एक महीने तक ये मामला चलता रहा और इससे ये हुआ कि मधेसी मोर्चा भी चलता रहा और एक प्रपोजल इसके लिए हुआ कि आप कमेटी बनाइए और अपनी रिकमेंडेशन दीजिए किस तरीके से भाई डिमार्केट करना है, इस इशू को कैसे सॉल्व करना है। तो ये कुछ बात है मधेसी इशू।
उसके बाद बात आती है इंडो म्यांमार बॉर्डर के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट कंट्री जो है वो है इंडो म्यांमार। तो म्यांमार के बॉर्डर के बारे में आइए समझते हैं। तो देखिए इस बाउंड्री को जो है वो डिमार्केट किया गया था 1967 में। एक अग्रीमेंट साइन करा गया था दोनों ही कंट्रीज के द्वारा और उसके तहत ये काम हुआ था। बहुत सारी बहुत सारी और ट्रीटीज आई, एक्ट्स आई, है ना, बहुत सारी जैसे बाउंड्री वाला जो पोर्शन था इसको अफेक्ट करा गया और बहुत ज़्यादा ये नए नए अग्रीमेंट के बेसिस बनते गए। अब देखिए जो लोकेशन है यहाँ पे बच्चों इंडो और म्यांमार बॉर्डर की, वो ऐसी है कि उसको मैनेज करना बड़ा ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की बात आती है, समझ रहे हैं। बाउंड्री तो पता है, बाउंड्री प्रॉपर डिमार्केटेड है, ऐसा नहीं है कि नहीं ये बाउंड्री है हमारी उनके साथ में, ये पता है, लेकिन कुछ दिक्कतें भी, जैसे कि वहाँ की जो ज़मीन है, मतलब टेरेन वहाँ पे बढ़िया नहीं है, इसकी वजह से क्या होता है कि वहाँ पे चलना, वहाँ पे चीज़ें रोड वोड प्रॉपर नहीं है तो बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। हम्म, और इससे क्या होता है कि वहाँ पे जो वहाँ के ट्राइबल पीपल हैं, इंटर ट्राइबल क्लैशेस वहाँ बहुत होते हैं। मैंने आपको पुराने चैप्टर्स में समझाया कैसे वहाँ के ट्राइब्स आपस में एक दूसरे से लड़ जाती हैं, या इंसर्जेंसी बहुत फैली हुई है, बॉर्डर एथनिक टाइज जो है वो बहुत अफेक्ट करते हैं। अब आपस में लड़ेंगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ के सिक्योरिटी को खतरा होगा, समझ रहे हैं। कोई भी फिजिकल बैरियर नहीं है बॉर्डर के अंदर, समझ रहे, कोई फेंसिंग वगैरह नहीं है या कोई बॉर्डर आउटपोस्ट नहीं बनाया गया है, कोई ऐसी रोड वगैरह नहीं है। तो इससे क्या होता है कि अ, अ, ये समझिएगा यहाँ पे कि there is practically no physical barrier along the border either in the form of fences, ना कोई फेंसेस है और ना कोई बॉर्डर आउटपोस्ट है, ना कोई रोड है जिसकी वजह से लोगों को ऐसे रोका जा सके। और इतने ज़्यादा एथनिक टाइज हैं ट्राइब्स के बीच में, जैसे कि नागा हो गए, कुकी हो गए, चिन वगैरह हो गए, है ना, दोनों साइड जो रहते हैं बॉर्डर के, इससे फ़ायदा मिल जाता है इंसर्जेंट्स को कि इधर से फुदक के उधर चले जाते हैं, उधर से फुदक के इधर आते हैं और छुपने की जगह इनको मिल जाती है म्यांमार के अंदर। तो ये दिक्कतें होती हैं। और जो ये लोकेशन है, ये जो बाउंड्री बनाते हैं म्यांमार के साथ में, तो इसकी जो यहाँ पे लोकेशन है at the edge of golden triangle. Golden triangle मैंने आपको पहले बताया था कि क्या क्या कौन कौन सी कंट्रीज हैं। इससे होता क्या है कि इलीगल यहाँ पे ड्रग्स आने लगते हैं इंडिया के अंदर, आर्म्स की स्मगलिंग होने लग जाती है, महंगे महंगे जो स्टोन्स होते हैं, पत्थर, कीमती पत्थर की आती हैं चीज़ें, चाइनीज मेड कंज्यूमर आइटम्स अपना रास्ता इलीगली इंडिया में बनाने लगते हैं, समझ रहे हैं। रेड सैंडर्स, एटीएस, एटीएस का फुल फॉर्म होता है एम्फीटेमाइन टाइप स्टिमुलेंट, या कोई ग्रोसरी आइटम जैसे कि भाई खाने पीने का सामान, उसके साथ आपका बाइसिकल पार्ट है ना, ये सब के सब इंडिया में स्मगलिंग इसकी करते हैं। इसके साथ ये तो चल ही रहा था, ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी होती है। दिक्कत पता है क्या है कि यहाँ पे हमारे और म्यांमार के बीच में चीज़ क्या है, मैंने पहले बताया था कि 16 किलोमीटर तक का बॉर्डर है जिसमें आप जा सकते हो दोनों ही साइड पे और इसमें आपको पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं मिलेगी, ठीक है, सॉरी पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हुआ था कि फ्री मूवमेंट रिजाइम हुआ था, उसके तहत ये बात करी गई थी, लेकिन इसके हमने सोचा था अच्छाई के लिए, लेकिन यहाँ पे टेररिस्ट इन 16 किलोमीटर का बड़ा फ़ायदा उठाते हैं छुपने के लिए, ठीक है।
और हमारा जो भारत है ये एक सील बना रहा है इसके 1624 किलोमीटर तक के लिए, है ना, 1624 इसके बॉर्डर पे बना रहा है बर्मा के साथ में। इंडिया ये भी उम्मीद करता है कि क्रॉस बॉर्डर क्राइम हो गया, जैसे गुड्स वगैरह, आर्म्स वगैरह, जो भी दिक्कतें होती हैं, ट्रैफिकिंग वगैरह, इंसर्जेंसी वगैरह, उस पर हम रोक लगाएंगे। इंडिया की जो आर्मी की, इंडिया आर्मी की जो आसाम राइफल है ये भी इस बॉर्डर के ऊपर लगाई गई है, गार्ड कर रही है इस बॉर्डर को। और अभी क्या हुआ क्या था, 2015 की बात है, जून में जो इंडियन आर्मी है इन्होंने एक स्ट्राइक भी करी थी दोनों ही लोकेशन पे, इंडो म्यांमार बॉर्डर पे, है ना, कि टेरर अटैक जो होता है वो प्री एंड करके देखा था कि कैसे ही भाई, और ये देखा था हैवी डैमेज जो भी था मिलिटेंट्स वगैरह को जो भी होगा, तो ये इंडिया ने जो है वो ऐसा करा था दोनों साइड पे। और साथ में इंडिया की जो आर्मी है उसके जो अटैक वगैरह होते रहते हुए थे वो वो पाँच दिनों के बाद हुए थे, आफ्टर एटीन्थ, मतलब 9 जून की बात ये है, उसके बाद चीज़ें बढ़ती गई, पाँच दिनों के बाद होता गया, क्योंकि उसके क्या हुआ जब उनके हमारे इंडिया के 18 सोल्जर जो हैं वो मणिपुर में शहीद हो गए थे, मणिपुर के चंदल डिस्ट्रिक्ट में शहीद हो गए थे। उन्होंने मिलिटेंट्स ने इनको बहुत सारे ग्रुप्स में रख लिया था, जैसे N S C N Khaplang है ना, और इसाक मुइवा वाला वगैरह जो है एन एस सी एन, और कांगलाई यावोल कन्ना लुप वगैरह इन ग्रुप में रख लिया। बेचारे होता क्या है कि किसी तरह भड़का दिया, बाद में भाई सिक्योरिटी ने अपने आप ही को मारा, तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। और ये सारे ग्रुप्स जो है, अब मैंने आपको बताया ना, N S C N Khaplang वगैरह, तो परेशान मत होइएगा सुन के, पुराने चैप्टर्स देखते हुए आएगा, पूरी पढ़ेंगे, सब बहुत ज़्यादा डिटेल से मैंने इसके अंदर बता रखा है। हम्म, तो यहाँ पे उसको खींचने तानने का कोई सेंस बनता नहीं है, इसलिए मैं उसको खींच भी नहीं रही। आखिरी में जो हम बात करेंगे इस टॉपिक के अंदर वो करेंगे इंडो भूटान बॉर्डर की। आइए जानते हैं इसके अंदर क्या है। तो देखिए इंडिया और भूटान, इसका बॉर्डर ये आपका भूटान का जो किंगडम है उसका और रिपब्लिक ऑफ इंडिया के बीच में बनता है। बॉर्डर कितना बड़ा है आपको बताएं तो बॉर्डर 699 किलोमीटर का बड़ा है। इसमें इंडिया की स्टेट आसाम, साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल और सिक्किम आती है। इसके अंदर कौन कितने किलोमीटर आती है वो आपके लिए जानना इतना ज़रूरी नहीं है। अब एक पीस ट्रीटी हुई थी, शांति के लिए एक ट्रीटी हुई थी ब्रिटेन और भूटान के बीच में, जिसके तहत बॉर्डर को जो है वो डिवाइड करा गया था, डिमार्केट किया गया था अट्ठारह सौ पैंसठ, 1865 में, है ना, क्योंकि उसके पहले क्या हुआ था, भूटान वॉर हुई थी, और भूटान वॉर के बाद एक अग्रीमेंट हुआ जिसमें क्या है, कहा गया, उस समय तो ब्रिटिशर्स राज करते थे हमारे ऊपर, तो ब्रिटिशर्स ने भूटान की सरकार से कहा कि ठीक है हम लोग शांति से यहाँ पे रहेंगे, और इसके चलते इस ट्रीटी को, पीस ट्रीटी को साइन करा गया। उसके बाद इसी बाउंड्री को और फर्दर डिटेल में करा गया और ज़्यादा रिफाइन करा गया 1973 से लेके 84 तक के लिए, है ना। अब बातें होने लगी जब ब्रिटिशर चले गए तो इंडिया और भूटान के बीच में और ये बाउंड्री और क्लियर हो जाए इस बारे में बात करी गई। कुछ छोटे मोटे इशू रह गए थे आपके अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के साथ में, और कुछ सरबांग और गेलिंगफुंग एरिया है उसके साथ में।
अब देखिए भूटान और इंडिया का जो बॉर्डर है ये एक लौता ऐसा लैंड एक्सेस है जो जो है जो इंटर करता है भूटान के अंदर as a border with China, क्योंकि चाइना के साथ में जो इसका बॉर्डर है वो कम्प्लीटली क्लोज है। तो यहाँ पे जो भूटान और इंडिया के बीच का जो बॉर्डर है, ठीक है, जो भूटान और इंडिया के बीच का बॉर्डर इकलौता लैंड एक्सेस है जिससे भूटान के अंदर जाया जा सकता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपने देखा होगा ये ऐसे करके ऊपर भूटान बना हुआ है, तो ऊपर इधर से आप आ नहीं सकते तो आप इंडिया से ही जा सकते हो, ऐसा कुछ है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। तो सिंगल एंट्री पॉइंट है, सारे फॉरेन इंटरनेशनल जो है वो दोनों ही अगर जाना चाहते हैं जय गाँव के बीच में वेस्ट बंगाल के अंदर जो पड़ता है और फुत शॉलिंग जो कि साउथ वेस्ट भूटान के अंदर पड़ता है, तो यहाँ से होके यहाँ जाते हैं बाहर के लोग। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है भूटान के लिए इंडिया। और जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है इन्होंने कुछ बारह तरह की बटालियन सशस्त्र सीमा बल की, जिसे हम लोग एसएसबी कहते हैं, उसकी लगा रखी है। एक सौ बत्तीस, one thirty two border post के ऊपर कि भैया बॉर्डर अच्छा सही से साइड देखा जाए, गार्ड करा जाए। और दोनों ही इंडिया हो चाहे भूटान हो, दोनों की सरकार ने जो है वो bilateral group border border management और सिक्योरिटी को इस्टेब्लिश करा है कि भैया हम दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे और हम अपने बॉर्डर को सिक्योर करके रखेंगे। हम्म। अब देखिए यहाँ पे और चीज़ें क्या हैं कि बाउंड्री को डिमार्केट करा गया है except along the tri junction of with China. हर जगह से बाउंड्री जो है वो यहाँ पे डिमार्केट है, प्रॉपरली पता है कहाँ से कहाँ तक बाउंड्री है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ चाइना के साथ जो ट्राई जंक्शन बन रहा है तीनों कंट्रीज़ का, वहाँ पे चीज़ें क्लियर नहीं है, है ना। बाउंड्री वहाँ पे एकदम ओपन है। चाइना ने अभी रिसेंटली इंडिया ने काफ़ी हेल्प किया था कि हम भूटान के साथ में काफ़ी अच्छे से काम करें। चाइनीज़ जो ट्रूप्स इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, दोखला डोकलाम विवाद हुआ था ना उसके लिए, तो उन्होंने इंडिया ने काफ़ी भूटान के साथ मिला था यहाँ पे। शांति का बॉर्डर रहा था बहुत पहले, बहुत शांति थी, कोई दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन हुआ क्या है ना, इधर नॉर्थ ईस्ट में इतना इंसर्जेंसी बढ़ गई है, जैसे मैंने आपको बताया था insurgency in the north east वाले चैप्टर में कि कई सारे ग्रुप जैसे कि के एल ओ, उल्फा वगैरह, एन डी बी एफ वगैरह, इन्होंने अपने कैंप बना लिए हैं भूटान के अंदर, और इससे ये बड़ा ही ज़्यादा इंडिया के अंदर नौटंकी मचाते हैं, है ना। इसका फ़ायदा उठाते हैं कि ओपन बॉर्डर है, भूटान में घुस जाएंगे, इंडिया में आ जाएंगे, मारेंगे, बॉम्ब ब्लास्ट करेंगे, स्मगलिंग करेंगे, ट्रैफिकिंग करेंगे और कर क्या सकते हैं। साथ में चाइनीज़ मेड गुड्स वगैरह, भूटानीज कैनबिस हो गया, लिकर हो गया, मतलब दारू वगैरह, फॉरेस्ट के प्रोडक्ट्स हो गए, ये सब स्मगलिंग करते हैं इंडिया के अंदर। चाइना बड़ा साथ देता है इंडिया को बर्बाद करने में, है ना। फिर लाइफ स्टॉक हो गया, ग्रॉसरी आइटम हो गया, फ्रूट वगैरह हो गए, फ्रूट्स वगैरह हो गए, ये सब स्मगलिंग करते हैं ये इंडिया, स्मगलिंग करे जाते हैं भूटान के अंदर भी इंडिया से। तो ये सब गलत सलत करने वाले काम बड़े ज़्यादा लोग वहाँ पे हैं। खैर ये हमारा जो है यहाँ तक मैंने आपको बताया। फिर जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा coastal security and island territories का। अब इसमें क्या है जानते हैं।
अब देखिए कोस्टल सिक्योरिटी के बारे में आपको बताएँगे किस तरीके से टेररिस्ट यहाँ पे आते हैं, कैसे क्या होता है, है ना। तो देखिए जो वाटर चैनल्स हैं, ज़्यादातर जो उनमें से जो वाटर चैनल्स हैं जो बह रहे हैं वो इंटरकनेक्टेड होते हैं, है ना। क्यों भाई, ये ज़मीनों से इंटरकनेक्टेड है, ऐसा तो है नहीं कि ब्रह्मपुत्रा नदी जो है वो खाली ऊपर से आ रही है तो हमारी नहीं है, हमारी भी है, ऊपर भी है, समझ रहे हैं। तो इससे होता क्या है कि आप पानी पे रोक नहीं लगा सकते, और इस रोक ना लगाने की वजह से कोस्ट लाइन काफ़ी पोरस हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा खतरा हो जाता है कि इससे बहुत सारे टेररिस्ट आ सकते हैं। भाई नदी भयानक बह रही है, इस पर कौन सी फेंसिंग कर दोगे आप, समझ रहे हो। तो इसी से स्मगलिंग हो जाएगी, आर्म्स चले जाएँगी तो उधर ड्रग ट्रैफिकिंग हो जाएगी। हुँ? अब देखिए अगर हम यहाँ सुंदरबन वेस्ट बंगाल के एरिया में आ जाए, बांग्लादेश के साथ देख लें, तो वहाँ पे आपको मैंग्रोव फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, सैंड बार्स देखने को मिलेंगे, या, या कुछ ऐसा भाई ऐसे आइलैंड जैसे मैंग्रोव फॉरेस्ट वगैरह हो गए भाई, और जगह देखिए सैंड बार्स है, या कुछ ऐसे लोग जहाँ पे ऐसे आइलैंड जहाँ पे लोग नहीं रहते हैं। इससे क्या होता है, यहाँ पे टेररिस्ट चुपचाप छुप जाते हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ बहुत होती हैं। और पिछले कुछ सालों में हम देखते हैं कि इस नदियों का यूज़ टेररिस्ट ने काफ़ी करा है, अटैक काफ़ी करे हैं। आप देखिए ना मुंबई के अटैक हुए ना 1993 वाले, मुंबई के अटैक हुए हैं, वो कहाँ से होकर आए थे, इसी से तो होकर आए थे ना। फिर उसके बाद जो है सीरियल ब्लास्ट जो अंदर हुए थे मुंबई के अंदर, फिर अभी देख लीजिए 2008 में जो मुंबई के अटैक हुए हैं, ये सब भी नया है। तो इसलिए इन सब के बाद भाई हमें ये लगता है कि हमें अपनी जो कोस्ट लाइन है उसे भी अब सेव करने की बहुत ज़रूरत है। और जैसे जैसे चीज़ें बढ़ रही हैं वैसे वैसे और ख़तरा हो रहा है, जैसे कि ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर, एटॉमिक पावर प्लांट के ऊपर, स्पेस स्टेशन है हमारे, पोर्ट्स हैं, नेवल बेसिस हैं कोस्ट लाइन के आसपास, भाई इन सब पे भी काफ़ी हाई वैल्यू टारगेट है, काफ़ी ज़्यादा इन पे खतरा है। और ये दिक्कत का भी कारण है। क्यों? क्योंकि नॉन कन्वेंशनल थ्रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। अब चीज़ें टेररिस्ट अटैक हो गया है, जो भी दिक्कतें हैं, इनका मेन दिक्कत क्या है कि हम अब बड़े लेवल पे खतरा लेकर आएँगे, बड़े लेवल पे डैमेज करेंगे। हम्म, चाहे वो इंडियन हो, चाहे वो पाकिस्तानी फिशरमैन हो, दोनों ही दोनों क्या कर रहे हैं कि धीमे धीमे भाई अरेस्ट करे जाते हैं। पाकिस्तान की तरफ हमारे लोग निकल जाते हैं तो वहाँ अरेस्ट कर लिए जाते हैं, या यहाँ आ जाते हैं यहाँ अरेस्ट कर लिए जाते हैं। तो अब ये काफ़ी डर है कि एटलीस्ट कुछ जो अरेस्टेड फिशरमैन हैं ये पाकिस्तान के लोग अपने जो है वो जो इंटर सर्विस जो इंटेलिजेंस है आईएसआई है उसके अंदर ना रख लें इंडिया के लोगों को। अब हम लोग वहाँ से छुड़ा के लेकर आएँ तो ऐसा ना हो कि फिर वो उनको सब समझ में आ जाए, वो उनका साथ दें और यहाँ पे बोट्स वगैरह जो भी हैं आर्म्स एक्सप्लोसिव वो सब इधर से उधर करने लग जाए। समझ रहे हैं ना? ये सारी बोट्स जो आती हैं ये इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर देती हैं। अब देखिए हालांकि ये सारी बोट्स जो हैं इनका खुद का भाई इंडिया से, इंडिया के अंदर बनी है, इंडिया का रजिस्ट्रेशन नंबर है, लेकिन ईजिली ये यहाँ से हटाई जा सकती हैं। बहुत सारे इनके नज़रों से छुपाए जा सकते हैं इंडियन की नेवी एजेंसीज़ के द्वारा, है ना। बहुत ईजिली ऐसा काम हो सकता है। और यही देखने को भी मिला था coast guard let off the Kuber, जो वेसल थी आपकी जिसमें टेररिस्ट आए थे नवंबर में 2008 में मुंबई के अंदर, तो ये इसी से थ्रू आए थे। तो तभी से हमने देखा एनआईए भी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी वगैरह बनाई थी, क्योंकि हमें ज़रूरत थी अब कोस्ट लाइन हमें यहाँ बहुत अच्छी मजबूत करनी है। तो अब देखिए कुछ आइलैंड टेरिटरीज हैं, इनकी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट लोकेशन है। हम्म, जैसे कि इनकी जो, जो कुछ इंपॉर्टेंट सी लेन्स है कम्युनिकेशन की साउथ एशियन या अफ्रीकन कंट्रीज़ की, तो इसके साथ भाई इसका जो है वो कुछ डिस्टेंस भी बढ़ जाता है हमारी मेन लैंड से। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ है हमारी जो अंडमान एंड निकोबार वगैरह का सीन है यहाँ पे, तो लक्षद्वीप आइलैंड्स वगैरह जो हैं ये सब भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं, समझ रहे हैं। और कुछ, अ, भाई रिसेंट ईयर्स में कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने ये भी सजेस्ट करा है कि बहुत सारे ऐसे आइलैंड जहाँ लोग नहीं रहते वहाँ पे टेररिस्ट ग्रुप रहते हैं, क्रिमिनल्स रहते हैं जो, जो स्मगलिंग करते हैं आर्म्स की, नारकोटिक्स की, और उन्हें छुपने के लिए यूज़ करते हैं, समझ रहे हैं। ये कंट्रीज़ में वहाँ से चीज़ों को प्रोवाइड करते हैं। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए इलीगल माइग्रेंट्स हैं बांग्लादेश के, श्रीलंका के, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया के, समझ रहे हैं। इंडियन ओशन के साथ साथ यहाँ पे बहुत ज़्यादा, अ, इंटेंस राइवलरी आपको बड़ी-बड़ी पावर्स में देखने को मिलेंगी, एक्स्ट्रा रीजनल पावर्स में देखने को मिलेंगी। तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कोस्टल सिक्योरिटी और आइलैंड टेरिटरीज। तो यहाँ पे हमारा ये पार्ट तो कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। साथ ही साथ आपको वीडियोस फेसबुक पे भी मिल जाएंगी, sirf ias के नाम से पेज है, लाइक करके वहाँ पे देख सकते हैं और ज्वाइन बटन को प्रेस करके आप मेरे काम में मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी सारी सोशल मीडिया के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। अपना प्यारा व्यू कमेंट बॉक्स में छोड़े बिना कहीं मत जाइएगा। Thank you so much for discussion. Have a wonderful day. Take care.